नमस्कार, TV9 Delhi NCR देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं प्रतिज्ञा कश्यप। आइए देखते हैं Delhi NCR top nine. Delhi नगर निगम चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी ने एक स्टिंग जारी कर aam aadmi party के नेता मुकेश गोयल पर एक करोड़ की रिश्वत लेने का आरोप लगाया। bjp प्रवक्ता संबित पात्रा ने मीडिया के सामने स्टिंग ऑपरेशन दिखाया। मुकेश गोयल पर आरोप है कि उन्होंने एक जेई से एक करोड़ की रिश्वत ली है। स्टिंग जारी करने के बाद संबित पात्रा ने aam aadmi party और अरविंद केजरीवाल पर जमकर निशाना साधा। संबित ने कहा कि मुकेश गोयल को एमसीडी का एक घाघ नेता माना जाता है। अरविंद केजरीवाल भी एमसीडी का कोई भी काम बिना मुकेश गोयल से पूछे नहीं करते हैं। यह एक ठगों की पार्टी है। दिल्ली सरकार के हर पेड़ पर भ्रष्ट उल्लू बैठा हुआ है, तो आप समझ सकते हैं कि अंजाम क्या होगा। मुकेश गोयल इस बार एमसीडी चुनाव में aam aadmi party के प्रत्याशी हैं। वो वार्ड नंबर 15 आदर्श नगर से चुनाव लड़ रहे हैं। bjp के स्टिंग जारी करने के बाद aam aadmi party के नेता मुकेश गोयल ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर संबित पात्रा के आरोपों का जवाब दिया। मुकेश गोयल ने कहा कि bjp के सारे आरोप गलत हैं। bjp ओछी हरकतों पर उतर आई है। bjp ने अपने 15 साल के भ्रष्टाचार को छिपाने के लिए मेरी फर्जी क्लिप चलाई है। मैं 35 से 40 साल से राजनीति में हूं। मैंने 25 साल तक निगम के कई पदों पर काम किया, लेकिन आज तक कोई आरोप नहीं लगा। bjp ने मेरी फेक और एडिटेड ऑडियो वीडियो चलाया है। संबित पात्रा पर मानहानि का केस करूंगा। पीसी के दौरान ही जब मीडिया ने मुकेश गोयल से सवाल करना शुरू किया तो वो बिना जवाब दिए निकल गए। मुकेश पिछले 25 साल से पार्षद रहे हैं। गोयल उत्तरी दिल्ली नगर निगम में कांग्रेस पार्टी के नेता थे। मुकेश गोयल नवंबर 2021 में aam aadmi party में शामिल हुए थे। दिल्ली में केजरीवाल सरकार और एलजी में तकरार और बढ़ गई है। एलजी विनय सक्सेना ने डीडीसीडी के उपाध्यक्ष जैस्मिन शाह को बर्खास्त कर दिया है। दिल्ली के संवाद और विकास आयोग की ऑफिस को सील कर दिया गया है। एलजी के निर्देश के बाद जैस्मिन शाह को मिलने वाली सभी सरकारी सेवा और सुविधाओं पर तत्काल प्रभाव से रोक लगा दी गई है। डीडीसीडी के उपाध्यक्ष जैस्मिन शाह पर आरोप है कि वो अपने ऑफिस का इस्तेमाल राजनीतिक उद्देश्यों के लिए कर रहे हैं। दिल्ली सरकार ने डायलॉग एंड डेवलपमेंट कमीशन की स्थापना सात साल पहले की थी। डीडीसीडी का वाइस चेयरमैन जैस्मिन शाह को बनाया गया था, लेकिन जैस्मिन शाह aam aadmi party के नेता भी हैं और कई मौकों पर पार्टी और सरकार का पक्ष रखते रहे हैं। इसी वजह से उन पर पद का दुरुपयोग करने के आरोप लगाए गए हैं। दिल्ली नगर निगम में aam aadmi party और भारतीय जनता पार्टी के बीच पोस्टर वार जारी है। दोनों पार्टियां सोशल मीडिया पर एक दूसरे के खिलाफ पोस्टर जारी कर हमले कर रही हैं। bjp ने आज फिर लूट के पोस्टर जारी कर सीएम अरविंद केजरीवाल और मनीष सिसोदिया पर निशाना साधा, तो वहीं दूसरी तरफ aam aadmi party ने भी स्कैम 2022 नाम से पोस्टर जारी किया। आपने इस पोस्टर के जरिए दिल्ली bjp अध्यक्ष आदेश गुप्ता, bjp सांसद मनोज तिवारी और गौतम गंभीर पर हमला किया। इससे पहले दिल्ली bjp ने लुटेरा फिल्म का पोस्टर जारी कर मनीष सिसोदिया और अरविंद केजरीवाल पर निशाना साधा था।
Shraddha murder case में दिल्ली पुलिस सबूत तलाशने के लिए हर एंगल से जांच कर रही है। दिल्ली समेत कई राज्यों में तलाश की जा रही है। दिल्ली पुलिस आफ्ताब पूनावाला को गुरुग्राम के उसके ऑफिस ले गई। आफ्ताब डीएलएफ फेज टू की सीवेंट कंपनी में काम करता था। दिल्ली पुलिस की एक टीम गुरुग्राम की सीवेंट कंपनी के आसपास तलाशी कर रही है। इसके अलावा पुलिस डीएलएफ फेज टू के खाली पड़े प्लॉट में झाड़ियों को खंगालने में जुटी है। दिल्ली पुलिस को शक है कि ऑफिस आते जाते वक्त आफ्ताब ने शव के टुकड़ों को फेंक दिया होगा। रिपोर्ट के मुताबिक दिल्ली पुलिस ने गुरुग्राम में सर्च ऑपरेशन के दौरान कुछ सबूत जुटाए हैं। दिल्ली पुलिस ने गुरुग्राम में आफ्ताब के ऑफिस के पास के जंगल से कुछ चीजें कब्जे में ली हैं। कहा जा रहा है कि एक भारी पॉलिथीन भी पुलिस के हाथ लगा है। आफ्ताब श्रद्धा के साथ मारपीट करता था, इसकी गवाही श्रद्धा की एक पुरानी तस्वीर दे रही है, जिसको श्रद्धा के दोस्त ने जारी किया है। श्रद्धा के दोस्त ने तस्वीर जारी कर दावा किया है कि तस्वीर दो साल पुरानी है। दिसंबर 2020 में आफ्ताब ने श्रद्धा को बेरहमी से पीटा था। उस वक्त उसके चेहरे पर कई चोटें आई थी। श्रद्धा के दोस्त ने बताया कि आफ्ताब नशे के आदी था, नशे के बाद श्रद्धा से मारपीट करता था। दिल्ली पुलिस के मुताबिक आफ्ताब ने कबूल किया है कि उसने श्रद्धा के कुछ बॉडी पार्ट्स को देहरादून में फेंके। दिल्ली पुलिस के एक सौ अठहत्तर थानों को निर्देश दिया गया है, जिसमें मई से जुलाई तक मिली लावारिस लाशों की जांच का रिपोर्ट हेडक्वार्टर को देने को कहा गया है। Delhi NCR में आज सुबह फिर पॉल्यूशन का लेवल बढ़ा हुआ था। दिल्ली के कई इलाकों का एक्यूआई 290 से ऊपर दर्ज किया गया। दिल्ली के तापमान में भी आज गिरावट दर्ज की गई है। मौसम विभाग की माने तो आने वाले दिनों में दिल्ली में ठंड और बढ़ेगी। Delhi NCR का तापमान 10 डिग्री तक गिर सकता है। दिल्ली पुलिस क्राइम ब्रांच ने एक ऐसे गिरोह का भंडाफोड़ किया है जो प्रवर्तन निदेशालय का फर्जी समन बनाकर बड़ी कंपनियों के मालिकों से उगाही करता था। क्राइम ब्रांच ने गैंग के मास्टरमाइंड समेत नौ लोगों को गिरफ्तार किया है। पुलिस इन सभी आरोपियों से पूछताछ कर रही है। आरोपियों ने बताया है कि इस काम में कुछ नेता और पुलिस वाले भी शामिल हैं। पुलिस अब इस मामले में आगे की जांच कर रही है और पता लगाने की कोशिश कर रही है कि इस गैंग में किन किन लोगों को अपना निशाना बनाया है। जानकारी के मुताबिक इस गिरोह ने ईडी का फर्जी समन मुंबई के एक बड़े बिजनेसमैन को भेजा था, जिसके बाद बिजनेसमैन ने शिकायत कर बताया था कि कुछ लोग ईडी का फर्जी नोटिस भेजकर करोड़ों रुपए की मांग कर रहे हैं। दिल्ली पुलिस की क्राइम ब्रांच को लंबे समय से इस तरह की शिकायतें मिल रही थी। अंतरिक्ष में भारत ने इतिहास रच दिया। पहली बार देश में निजी स्पेस कंपनी द्वारा बनाया गया रॉकेट विक्रम एस सफलतापूर्वक लॉन्च किया गया। इसरो ने देश का पहला प्राइवेट रॉकेट विक्रम एस को लॉन्च किया। विक्रम एस रॉकेट को हैदराबाद की कंपनी स्काईरूट एरोस्पेस ने बनाया है। कंपनी ने इस मिशन को प्रारंभ नाम दिया था। रॉकेट का नाम विक्रम एस भारत के महान वैज्ञानिक और इसरो के संस्थापक डॉक्टर विक्रम साराभाई के नाम पर रखा गया है। ये मिशन स्पेस इंडस्ट्री में प्राइवेट सेक्टर की एंट्री को नई ऊंचाई देगा। इसी के साथ Delhi NCR top nine में आज के लिए इतना ही। बाकी तमाम अपडेट्स के लिए देखते रहिए TV9 Delhi NCR. नमस्कार।
Delhi NCR की हर छोटी बड़ी खबर जानने के लिए सब्सक्राइब करें अपना पसंदीदा channel TV nine Delhi NCR. साथ ही बेल आइकन जरूर दबाएं, जिससे हर खबर सबसे पहले पहुंचे आप तक। फेसबुक पर हमें सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R. वहीं ट्विटर पर हमें फॉलो करें at the rate T V nine Delhi N C R पर और इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करने के लिए सर्च करें at the rate T V nine Delhi N C R.